ये वही मल्लिका का पेड़ है और अब देखिए आम कितने बड़े बड़े हो चुके हैं। अगर मैं इन सब आमों को रखूँगा तो निश्चित रूप से ये टहनी टूट जाएगी। हमें क्या करना चाहिए कि इनमें से कुछ आमों को हमें काट देना चाहिए। ये मैं काटूंगा और इन छोटे छोटे आमों की सब्जी खाएंगे। एक, ये देखिए, ये मैं दोनों के दोनों हटा देता हूँ। तीन, और इनमें से भी एक आम हटाऊंगा मैं, ये जो दूर वाला होगा ये वाला, ये देखिए, और इनमें से भी एक आम हटाऊंगा मैं, सिर्फ ये दो आम रखूंगा मैं इसमें। मैंने ये जो है पांच आम तोड़ लिए हैं और दो रख दिए हैं। अब टहनी पे भार कम हो गया है और दो रसीले आम मैं पकाऊंगा, खुद भी खाऊंगा और अपने बच्चों को भी खिलाऊंगा। आइए एक और देखते हैं। ये देखिए, इस पर तीन आम हैं, इनमें से भी मैं एक आम हटा दूंगा। ये देखिए, ये कम हो गए, दो आम बच गए, इसे भी मैं रख लेता हूँ। कच्चे आम खाने के लिए या पन्ना बना सकते हैं हम इसका। एक ये और है इसमें, ये देखिए कितने ज़्यादा आम है इस पर, इसको भी हम हटा देंगे। ये जो दो आम हैं इनको तोड़ लेंगे और ये जो आम है, ये सब जो आम है इनको भी हटा देंगे। इस पर हमने दो आम रखे हैं और दो इस पर ऊपर की तरफ है, तो हम केवल इसमें तीन आम रखेंगे। ये देखिए, अब ये अच्छे होंगे और बड़े होंगे और टहनी भी लगभग इनका भार सह सकेगी। यहाँ पर देखिए, इस टहनी पर आम है और ये भी मैंने इस पे एक ही आम रखा है, ये मैंने कर लिया है। किसान साथियों, मेरी टोकरी भरती जा रही है और ये मल्लिका का आम है और बहुत सुंदर आम है। एक ये देखिए, ये वाला देखिए कितने आम हैं। अगर हम अधिक आम रखते हैं तो वो कमज़ोर तो होंगे ही और आपकी टहनी भी ख़राब करेंगे। तो इनमें से भी हम काफ़ी आम हटा देते हैं। ये हटा देंगे हम और ये बीच वाला भी हटा देंगे। यहाँ पर भी हम दो ही आम रखेंगे। ये हो गए। और एक ये बचा है मेरा पिछले वाला, यहाँ पर चार आम हैं, इनमें से भी हम आम हटाएंगे। एक आम हटाएंगे, और ये दूसरा आम हटाएँगे। तो हमने कुल दो और दो चार और यहाँ पे छोड़े हैं छः और यहाँ पे छोड़े हैं तीन आम, नौ आम हमने छोड़े हैं और यहाँ पर हैं अभी कुछ आम, इनको भी मैं हटाता हूँ। ये देखिए कितने ज़्यादा आम हैं। इसको मैं हटा देता हूँ, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से और इसको भी मैं हटा देता हूँ यहाँ से। तो दो आम यहाँ बच गए हमारे। तो इस प्रकार हमारे लगभग आठ से दस आम बचे हैं। इतने बड़े पौधे पर इतने आम बहुत हैं। आप देखिए, जब ये पौधा अगले साल बड़ा होगा तो इस पर भरपूर आम आएँगे। जो हमने यहाँ से बोर के समय कटिंग की थी, आप देखिए यहाँ पर एक, दो, तीन, चार शाखाएँ निकली हैं। तो इनमें से ये जो बीच वाली शाखा है, इसको मैं हटा देता हूँ। अब ये तीन शाखाएँ मैं रखूँगा और तीन शाखाओं में भी ये देखिए कि तीनों एक जगह नहीं है। अगर मैं इसके ऊपर से काटता तो रिंग पे से निकलती। अब तीनों थोड़ी थोड़ी दूरी पर हैं और ये बहुत अच्छी चलेंगी। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जहाँ भी आपकी शाखाएँ अधिक हों, जैसे ये देखिए एक, दो, तीन, चार, तो ये दो रिंग पर हैं, तो इनमें से एक को हटा दीजिए। ये देखिए, तो आपका पौधा बहुत अच्छा चलेगा। ये भी देखिए, ये तीन हैं यहाँ पर, इनमें से एक को हटा दीजिए, ये वाले, ये वाले हटा दीजिए। यहाँ पर तीन हैं, इनमें से भी एक को हटा दीजिए, ऐसे हटा दिया हमने। तो आप देखेंगे कि इस पौधे में बहुत ही अच्छी वृद्धि होगी और ये बहुत फले साथियों, समय पर खाद प्रबंधन, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स देना और समय पर उनकी कटाई छटाई करते रहना पहले तीन से चार साल में बहुत ही आवश्यक है।
किसान साथियों।
अगर उस समय आपने इसका छत्रक प्रबंधन सही तरीके से नहीं किया और फलों के लेने के लालच में आप आ गए तो आपका पौधा बीमार भी हो सकता है और उसकी वृद्धि भी कम हो सकती है। इन बातों का ध्यान रखना है। आम पर एक विस्तृत वीडियो मैं अवश्य बनाऊंगा, ये सब डाटा जब मेरे पास इकट्ठा हो जाएगा। मैं कभी भी वो वीडियो नहीं बनाना चाहता जिसका के मेरे को अनुभव न हो और मैं उसका प्रैक्टिकल कर न सकूं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।